StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों करप्शन एक दीमक की तरह होता है, चाहे कितना भी पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन हो, अगर उसमें करप्शन आ गया तो उसको खोखला बना देगा। सबसे बड़ा लाइव एग्जाम्पल हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान है। हम सबको पता है कैसे वहां पर जो जनरल्स हैं उनमें आपको करप्शन देखने को मिलता है और क्या हालत हुई है पाकिस्तान की हम सब देख सकते हैं। कुछ वैसा ही सिचुएशन आपको चाइनीज military के साथ भी देखने को मिल रहा होगा, जिसको हम पीएलए कहते हैं, पीपल्स लिबरेशन आर्मी। यहां पर आप देख सकते हो कई सारी रिपोर्ट्स आई हैं जिसमें बताया गया है कि यहां पर deep rooted corruption Chinese army के अंदर है। China's Xi says army faces deep seated problems in anti corruption drive. और मैं आपको बता दूं, जो इनके राष्ट्रपति हैं Xi Jinping, उन्होंने कई सारे जनरल्स को, इनफैक्ट डिफेंस मिनिस्टर तक को अरेस्ट किया है, उनको प्रोसिक्यूट किया जा रहा है, सजा होगी आगे चलकर। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि एग्जैक्टली चाइनीज military में हो क्या रहा है। एंड मैं आपको बता दूं बहुत बड़े स्तर पर वहां पर करप्शन हुआ है और क्या इसका फायदा भारत ले सकता है, क्योंकि अक्सर यही देखने को मिलता है दुनिया में जहां पर भी जो भी military करप्शन करती है खोखली होती जाती है, तो दूसरा देश उसका काफी फायदा उठा सकता है। तो आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा इसका। लेकिन उससे पहले मैं आप सबको बता दूं कि अगर आप 2025 की UPSC की तैयारी करें तो आज से ही हमारा जो UPSC GS foundation Pratigya batch है वो स्टार्ट हो रहा है। मतलब हर रोज शाम 6 बजे यहां पर क्लास होगी। एंड इसमें खास बात यह है कि अगर आप 2025 का प्रीलिम्स क्रैक कर लेते हैं तो ये जो पूरा फीस है वो आपका रिफंड कर दिया जाएगा। बाकी तो इस पूरे बैच में आपको जो कंप्लीट प्रिपरेशन है, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, सब, सब कुछ आपको कराया जाता है। यहां पर UPSC के जो बुक्स हैं 18 बुक्स, वो आपके घर तक भेजे जाते हैं। तो सब कुछ आपको मिलेगा। ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आप मैक्सिमम जो discount है वो ले सकें किसी भी कोर्स और किसी भी बैच के अंदर। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, जब हम बात करते हैं ना चाइनीज प्रेसिडेंट इस समय Xi Jinping, ये माओ जेडोंग के बाद सबसे पावरफुल लीडर बन गए हैं चाइना के, क्योंकि माओ जेडोंग अगर आप देखोगे अभी तक सबसे पावरफुल माने जाते थे, क्योंकि 1943 से लेकर 1976 के बीच में वो चेयरमैन थे वहां की जो पार्टी है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना उनके, तो टॉप मोस्ट पोस्ट पर थे वो। उसके बाद से यहां पर Xi Jinping, आपको याद होगा यूजुअली क्या हो रहा था ना कि पिछले काफी समय से चाइना के अंदर जो भी प्रेसिडेंट बनता था वो दो टर्म कंप्लीट करता था और हट जाता था, फिर यहां पर नए राष्ट्रपति आते थे। तो दो टर्म बेसिकली हर एक टर्म 5 साल का होता है। तो Xi Jinping 2013 में राष्ट्रपति बने, तो मोस्ट प्रॉब्ली उनको दो में हट जाना चाहिए था, लेकिन उन्होंने अपना जो कार्यकाल है, जो टर्म है, उसको पांच साल और एक्सटेंड कर दिया। मतलब वो कितने साल तक अब राष्ट्रपति रहेंगे किसी को नहीं पता। तो इसी की वजह से बताया जा रहा है कि right now he is one of the most powerful in China after Mao Zedong. लेकिन यहां पर Xi Jinping काफी स्ट्रगल कर रहे हैं अपने कंट्री के ऊपर ग्रिप रखने में। कहने का मतलब है कि अगर आपको कंट्रोल करना है, सब कुछ आपके हाथ में रहे, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। यहां पर उनका जो सपना था कि चाइना का, चाइना को सबसे बिगेस्ट सुपर पावर बनाया जाए, आ, लेकिन चाइना के अंदर जिस तरह से इश्यूज चल रहे हैं, चाहे वो इकोनॉमिक क्राइसिस हो या फिर जो वेस्टर्न पावर है उसको इकोनॉमिकली और मिलिट्री सप्रेस करने की जो कोशिश थी चाइना की, वो कहीं ना कहीं पूरा नहीं हो पा रहा है। And at the same time सबसे इंपॉर्टेंट जो इशू है इस समय चाइना के अंदर वो ये है कि Xi Jinping फेल हो गए हैं अपनी मिलिट्री के अंदर जो करप्शन है उसको रोकने में। मीडिया रिपोर्ट्स के आधार पर मैं आपको बता दूं, जो रूलिंग चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी है उन्होंने रिसेंटली जो उनके दो फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर थे उनको एक्सपेल कर दिया है as part of anti corruption crackdown. जो दो फॉर्मर मिनिस्टर्स हैं इनके आप देख सकते हो नाम जो है, they are set to be prosecuted, और यहां पर उनको जो भी पनिशमेंट है वो दिया जाएगा आगे चलकर, क्योंकि बताया जा रहा है कि वो वर्स्ट स्कैंडल में शामिल थे। पीपल्स लिबरेशन आर्मी के अंदर जो भी करप्शन हुआ है उसके अंदर वो लोग शामिल थे। खैर, अगर हम बात करें इस समय जो चाइना की मिलिट्री है, पीपल्स लिबरेशन आर्मी, उनका सबसे बड़ा इशू क्या है, इसके बारे में खुद यहां पर Xi Jinping ने बताया था। बेसिकली क्या है, रिसेंटली एक कॉन्फ्रेंस हुआ था, that is Central Military Commission Political Work Conference, और उसके अंदर Xi Jinping ने यह कहा कि जो डीप सीटेड प्रॉब्लम है चाइना की मिलिट्री में, that lies in the lack of ideals and belief. Basically Xi Jinping ये चाहते हैं कि उनकी जो मिलिट्री है वो अपने आइडियल्स और बिलीफ पर यहां पर चले, उसके आधार पर चले, क्योंकि जब आप अपने आइडियोलॉजी पर चलते हो तभी आप कोई चीज अचीव कर पाते हैं। लेकिन वहां की जो मिलिट्री है उनको इंट्रोस्पेक्ट करना पड़ेगा, ऐसा Xi Jinping ने खुद यहां पर कहा था और कहा कि कई सारे रेक्टिफिकेशन की जरूरत है। यहां पर जो चाइना है वो परसिस्ट कर रहा है कि अपना जो मिलिट्री मसल है उसके आसपास लगाया जाए, दौड़ाया जाए। आपको पता ही है किस तरह से गलवान वैली के अंदर इंसिडेंट हुआ था, भारत को परेशान करने की कोशिश की गई। उधर ताइवान जो है आपको पता है ताइवान के साथ मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट हमेशा करता ही रहता है। बाकी साउथ चाइना सी में आपको पता है लगातार इश्यूज हो रहे हैं आसियान देशों के साथ। तो ये सारी चीजें चाइना लगातार करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन Xi Jinping को कहीं ना कहीं अब ये डाउट हो गया है कि क्या उनकी जो मिलिट्री है उतनी लॉयल है, क्या वो उतनी ऑनेस्ट है, उनके जो मोस्ट सीनियर ऑफिसर्स हैं क्या वो कॉम्बैट के लिए रेडी हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लो चाइना यहां पर वॉर में चला जाता है, लेकिन क्या वो वॉर जीत पाएगा, ये सबसे बड़ा प्रश्न है जो कि मैं आपको और आगे बताऊंगा। खैर, मैं आपको बता दूं Xi Jinping ने काफी बड़ा एंटी करप्शन ड्राइव चलाया है। यहां पर उन मिलिट्री ऑफिशियल्स को टारगेट किया है पिछले 10 सालों में जो करप्शन में लिप्त थे। यहां पर इनफैक्ट आप देख सकते हो टोटल 9 जनरल्स को सैक किया गया है Xi Jinping के द्वारा। इनफैक्ट जो गवर्नमेंट, जो स्टेट ओन्ड कंपनीज होती हैं जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स वगैरह सप्लाई करती हैं, उनके भी 3 सीनियर एग्जीक्यूटिव्स को भी रिमूव किया गया है from their top political advisory body, जिसका नाम है Chinese People's Political Consultative Conference. दिसंबर में उनके जो 3 ऑफिशियल्स थे, सीनियर एग्जीक्यूटिव्स, उनको हटा दिया गया इस बॉडी से क्योंकि वो करप्शन में लिप्त थे। अब मैं आपको बताता हूं क्या करप्शन। रिसेंटली ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट आई थी जिसके अंदर यह बताया गया कि जो यूएस इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उन्होंने कंसर्न्स रेज किया है चाइना की मिलिट्री कैपेबिलिटीज को लेकर, क्योंकि जैसा मैं आपको बोल रहा था ना कि आप भले ही कितना अपने आप को पावरफुल दिखाओ, बाहर से दिखाने की कोशिश करो हम काफी पावरफुल हैं, हमारे पास नई टेक्नोलॉजी है, हम काफी कुछ कर सकते हैं, लेकिन जब आपके मिलिट्री में, ऑर्गेनाइजेशन में करप्शन आ जाता है तो आपकी कैपेबिलिटीज के ऊपर बहुत बड़े सवाल खड़े होते हैं। तो ये रिपोर्ट आया था उसमें यही बताया गया कि जो चाइना के अंदर मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं, जो हाई रैंकिंग मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं, वो काफी ज्यादा करप्शन कर रहे हैं। स्पेशली मैं आपको बताता हूं सबसे ज्यादा जो करप्शन है चाइना के मिलिट्री में वो देखने को मिला है चाइना के रॉकेट फोर्स के अंदर। चाइना की जो रॉकेट फोर्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि मैं आपको बता दूं चाइना का जो न्यूक्लियर वेपन है वो भी रॉकेट फोर्स के द्वारा ही हैंडल किया जाता है। इनफैक्ट जो अभी रिपोर्ट्स आई थी उसमें यह बताया गया कि जैसे मिसाइल है, मिसाइल के अंदर आपको क्या चाहिए, फ्यूल चाहिए ताकि यहां पर मिसाइल को लॉन्च किया जा सके। लेकिन रिसेंटली जो करप्शन देखने को मिला उसमें यह पाया गया कि फ्यूल की जगह वाटर है। सीरियसली, फ्यूल की जगह उसमें पानी है। इनफैक्ट यहां पर यह भी देखने को मिला है कि मिसाइल जो साइलोज होते हैं उसमें डिफेक्टिव लिड्स लगाया गया है, जिसकी वजह से उसको सही तरीके से लॉन्च नहीं किया जा पाएगा। इस तरह की इश्यूज आ रहे हैं और इसी की वजह से अब यहां पर फाइनली क्वेश्चन यह आता है कि क्या Xi Jinping जो करप्ट मिलिट्री है उसके साथ कोई वॉर को जीत सकते हैं? अगर चाइना वॉर में जाता है क्या वो वॉर को जीत पाएगा? मैं आपको बता दूं ये जो भी रेवोल्यूशंस हुआ है रिसेंट टाइम्स में करप्शन को लेकर, यहां पर यूएस ऑफिशियल्स का यह मानना है कि इस समय Xi Jinping इस हालत में नहीं है कि वो नियर फ्यूचर में किसी भी मेजर मिलिट्री वॉर में जा सकें। जैसे मान लो अगर हम भारत की बात करें तो क्या चाइना रेडी है इस समय भारत के साथ वॉर करने में? ऐसा अभी लगता नहीं है, ऐसा यूएस ऑफिशियल्स का कहना है। और यहां पर जो करप्शन है, चाहे वो रॉकेट फोर्स हो गया या फिर डिफेंस इंडस्ट्रियल बेस हो गया, उसमें यहां पर जो कॉन्फिडेंस है बीजिंग का वो काफी ज्यादा अंडरमाइन देखने को मिल रहा है। ये जो रिसेंटली डेवलपमेंट्स हुआ है ये दिखाता है सबसे बड़ा चैलेंज फॉर Xi Jinping, क्योंकि उन्होंने काफी ज्यादा इन्वेस्ट किया है अपने मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन में। यहां पर Xi Jinping ने यह कहा था कि वो चाहते हैं कि 2050 तक जो चाइना की मिलिट्री है वो वर्ल्ड क्लास मिलिट्री बन जाए, नंबर 1 मिलिट्री बन जाए। लेकिन और इसके लिए मैं आपको बता दूं चाइना ने बहुत सारा पैसा लगाया है। इनफैक्ट अगर आप उनका डिफेंस बजट देखोगे तो भारत से काफी तेजी से बढ़ा है। इनफैक्ट जितनी चाइना की इकोनॉमी ग्रो की है उससे कहीं ज्यादा चाइना ने अपने मिलिट्री में इन्वेस्ट किया है। लेकिन ये सारे एफर्ट कहीं ना कहीं Xi Jinping के फेल होते जा रहे हैं, क्योंकि यहां पर करप्शन देखने को मिला है। और इसीलिए सवाल उठ रहा है कि क्या चाइना डायरेक्टली यूएस के साथ किसी कॉन्फ्लिक्ट में जा सकेगा, क्या ताइवान के साथ वो मिलिट्री जंग लड़ पाएगा, क्या वो साउथ चाइना सी में जिस तरह से अपना मसल बिछाने की कोशिश कर रहा है, जिस तरह से अपने आप को एक्सपैंड करने की कोशिश कर रहा है, क्या वो ये रिस्क ले सकता है? तो फाइनली क्वेश्चन है कि कंक्लूजन क्या निकलता है इसका। देखो मैं आपको बता दूं, मार्च में एक सरप्राइज डेवलपमेंट देखने को मिला। एक्चुअली हुआ क्या था, Xi Jinping ने अपने मिलिट्री को यह कहा कि आपको मैरीटाइम मिलिट्री स्ट्रगल के लिए तैयार हो जाना चाहिए। अब मैरीटाइम आपको पता है ये भारत के लिए भी एक चेतावनी जैसी थी, क्योंकि साउथ चाइना सी वगैरह तो ठीक है, इंडियन ओशन में भी हो सकता है कि चाइना यहां पर आने की कोशिश करे। तो इसकी वजह से यहां पर Xi Jinping ने यह कहा अपने मिलिट्री को कि आपको मैरीटाइम मिलिट्री स्ट्रगल करना होगा, कुछ एक्सरसाइजेज वगैरह करने होंगे। और इसको देखते हुए यहां पर एक काफी बड़ा भव्य स्तर पर रियल कॉम्बैट ओरिएंटेड एक्सरसाइज ये कंडक्ट किया गया था चाइनीज मिलिट्री के द्वारा। लेकिन मार्च के महीने में क्या होता है कि चाइना के ही एक टॉप जनरल, मिलिट्री जनरल, उन्होंने इस एक्सरसाइज को लेकर मतलब कि डाउट दिखाया था और ये कहा कि ये बेसिकली एक दिखावा करने की कोशिश की जा रही है। ये जो एक्सरसाइज हो रहा है ये एक तरह से Xi Jinping को दिखाया जा रहा है कि देखिए हम बहुत पावरफुल हैं, काफी कुछ अच्छा है, बट एक्चुअल में यहां पर जस्ट ये एक तरह का शो पीस था। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये खुद जो चाइना के टॉप मिलिट्री जनरल थे उनकी तरफ से ये चीजें कही गई। इनफैक्ट यहां पर जो फॉर्मर एसोसिएट प्रोफेसर थे Shanghai university of political science, उनका इसी की वजह से यह कहना है कि जिस तरह से क्रैकडाउन किया जा रहा है करप्शन को लेकर उनके जनरल्स पर, यह साफ दिखाता है कि अगले पांच से दस सालों में चाइना एक मिलिट्री एंगेजमेंट किसी भी बड़े देश के साथ नहीं कर पाएगा, चाहे वो भारत हो या फिर कोई भी और देश हो। क्योंकि अगर मान लो ताइवान के साथ वो युद्ध में जाता है तो ऑब्वियस सी बात है यूएस उधर से सपोर्ट करने आएगा, तो काफी बड़ा कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। तो भले ही यहां पर चाइना एक तरह से दिखाने की कोशिश करे हम काफी कुछ कर सकते हैं, लेकिन शायद इस समय चाइना के पास वो कैपेबिलिटी नहीं है। और इसीलिए यहां पर जब मैं आपसे कह रहा था कि क्या भारत के पास एक बड़ा अवसर है, क्योंकि आप देखिए जो गलवान वैली वाला इंसिडेंट्स हुआ और उसके बाद कई सारे इंसिडेंट्स यहां पर जो एलएसी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, वहां पर हम देख, हमें देखने को मिला था। तो और इसमें देखिए कई बार यहां पर क्वेश्चन सवाल खड़ा हुआ है, स्पेशली नॉर्दर्न साइड में, कि चाइना ने हमारे कुछ एरियाज को अपने अंडर में कर रखा है, तो क्या ये भारत के पास अपॉर्चुनिटी है कि हम उन सारे एरियाज को वापस लें, या फिर जो भी हमें आगे कदम लेना है वो तो अब अल्टीमेटली सरकार डिसाइड करेगी, हमारी आर्मी डिसाइड करेगी, वो देखने वाली बात होगी। खैर आपका क्या सोचना है इन सारे चीजों को लेकर मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि किस देश के द्वारा रिसेंटली 2023 का एक एक्सरसाइज कंडक्ट किया गया था जिसका नाम है ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस 2023 एक्सरसाइज, कौन से देश ने ये ऑर्गेनाइज किया था? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे मेरे इंस्टाग्राम पर मिलेगा ही, वहां पर इंस्टाग्राम पर जाकर अगर वहां, वहां पर नहीं हो तो टेलीग्राम से भी ले सकते हैं। और कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आज से हमारा ये जो प्रतिज्ञा बैच स्टार्ट हो रहा है दोस्तों, don't miss that, this is the last Pratigya batch जिसमें आपको रिफंड भी मिल सकता है अगर आप प्रीलिम्स क्रैक करते हैं। तो just use this code ANKITLIVE, link comment section में दिया हुआ है और आपको मैक्सिमम discount मिल जाएगा। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।